Causes of selective mutism, psychological and social. So now we will discuss about the psychological causes as well as social factors uh, जो कि इस प्रॉब्लम के अंदर हमें देखने में मिलते हैं। सबसे पहले हम साइकोलॉजिकल फैक्टर्स की बात करते हैं। तो इसके अंदर साइकोडायनामिकली जब हम देखते हैं एक्सप्लेनेशन, तो वो बेसिकली साइकोडायनामिक पर्सपेक्टिव ये एक्सप्लेन करता है कि इनकी जो मदर्स होती हैं सेलेक्टिव म्यूटिज्म वालों की, दे आर वेरी सीक्रेटिव, ठीक है, और they don't want to tell any secret of their family outside the home. तो जिसकी वजह से uh, वो ज़्यादा बाहर के लोगों से बात नहीं करती और बच्चे की डिपेंडेंसी जो है वो अपने ऊपर डेवलप कर लेती हैं। और जब बच्चा स्कूल में जाता है और वो वहाँ पर म्यूटिज़म का बिहेवियर एक्सप्रेस करता है तो ये डिपेंडेंसी जो है वो मदर के ऊपर ज़्यादा स्ट्रांगली जो है वो बैक हो जाती है। तो चूँकि बच्चा ये लर्न कर चुका होता है कि मैंने अपने फैमिली सीक्रेट जो है वो रिवील नहीं करने, तो इस वजह से वो भी स्कूल में जाकर बात नहीं करता और जो मदर की और जो चाइल्ड की डिपेंडेंसी है एक दूसरे के ऊपर वो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो जाती है। Then we will talk about the behavioural aspect. तो बिहेवियरल एस्पेक्ट की जिस वक्त हम बात करते हैं उसके अंदर आ, हम दो चीज़ों की बात करेंगे, एक सोशल एंजाइटी की और एक नेगेटिव रीइंफोर्समेंट की। तो बेसिकली जो बिहेवियरल स्कूल ऑफ थॉट है वो ये कहता है कि जब घर के अंदर मॉडलिंग हो रही हो, यानी अगर मदर है और उसको सोशल एंजाइटी है, आ, वो सोशल सिचुएशंस में जाने से अवॉइड करती हैं, वो लोगों से कम्युनिकेट करने में अवॉइड करती हैं, वो ज़्यादा टाइम घर में गुजारने की कोशिश करती हैं, तो या अगर मदर नहीं फादर का बिहेवियर ऐसा हो या एक्स वाई जेड घर के अंदर कोई भी फैमिली मेम्बर है जिसका बिहेवियर ऐसा हो जिसको बच्चा ऑब्ज़र्व कर रहा हो, तो ये बहुत हद तक चांसेस होते हैं कि बच्चा भी जो है वो सोशल एंजाइटी को मैनिफेस्ट करना शुरू करता है। और उसी का बेसिकली अगर हम इसको देखें तो ये है क्या, ये जिस तरह सोशल फोबिया है जिस तरह सोशल एंजाइटी है, उन दोनों में भी अवॉइडेंस ऑफ पीपल होता है। अब इसके अंदर ये भी इसका एक वेरिएंट है, वेरिएंट फॉर्म है कि जहाँ पर बच्चा आ, लोगों को अवॉइड करने के लिए चुप कर जाता है, उनके साथ वो इंटरेक्ट नहीं करता, उनके साथ वो बात नहीं करता। तो ये एक ही फैमिली की जो है वो सारी चीज़ें जो हैं आपस में इंटरलिंक्ड करती हैं। इसीलिए कहा जाता है कि अगर ये प्रॉब्लम रिकवर हो जाए बच्चे से चाइल्डहुड के अंदर तो बहुत हद तक चांसेस होते हैं कि सोशल एंजाइटी जो है वो परसिस्ट कर जाए और वो प्रिवेल करती रहे। उसके बाद हम कहते हैं कि नेगेटिवली री इन्फोर्स सर्टन टाइम ये बिहेवियर होता है। अब नेगेटिवली री इन्फोर्स कैसे होता है? इस तरह होता है।
आप ये देखो कि बच्चा क्लास के अंदर है, ठीक है, टीचर ने उससे सवाल किया, जैसे ही सवाल किया उसकी एंजाइटी रेज़ हुई। अब जब उसकी एंजाइटी रेज़ हो रही है तो कौन कौन से फैक्टर्स हैं, टीचर उसको अटेंड कर रही है, पूरी क्लास वेट कर रही है कि वो इस सवाल का जवाब देगा। अब जब ये एंग्शियस स्टेट है उसकी, तो जैसे ही वो जवाब नहीं देगा तो टीचर का जो फोकस है वो उसके ऊपर से ख़त्म हो जाएगा। जब फोकस ख़त्म हो जाएगा तो उसकी एंजाइटी भी जो है वो सबसाइड हो जाएगी। इस तरह उसका जवाब ना देने का जो बिहेवियर है वो री नेगेटिवली री इन्फोर्स हो रहा है जब मद जो टीचर है वो उससे जवाब को नहीं ले पा रही। तो इस तरह हम जो बिहेवियर्स हैं वो सर्टन टाइम नेगेटिवली री इन्फोर्स भी आ, करते रहते हैं। Then we will talk about the social factors. Social factors के अंदर ये आम तौर पे जो डिबेट है वो ये है कि जो थ्री इयर्स हैं बच्चे की अर्ली लाइफ के, उस दौरान अगर बच्चे को किसी किस्म का ट्रॉमा उसने फेस किया है तो ये कहा जा सकता है कि उसके अंदर सेलेक्टिव म्यूटिज़म है। अब हम ये क्यों कह रहे हैं कि तीन साल से पहले, इसलिए कह रहे हैं क्योंकि आम तौर पर जो स्टैंडर्ड एज है बच्चे की स्कूल गोइंग वो थ्री इयर्स है। अगर बच्चा स्कूल जा रहा है और स्कूल जाके वो नहीं बोल रहा तो ज़ाहिर बात है वो उस एज ग्रुप में ही आएगा मोस्ट लाइकली। तो that's why कि स्टडीज़ मोस्टली टेल के थ्री इयर्स से पहले अगर बच्चे ने कोई ट्रॉमा फेस किया। अब ट्रॉमा क्या हो सकता है? वो सेक्सुअल अब्यूज़ हो सकता है, वो फिज़िकल अब्यूज़ हो सकता है, वो फैमिली की हार्श एनवायरनमेंट हो सकती है, वो पेरेंट्स का मैरिटल डिस्कॉर्ड हो सकता है, वो कोई भी चीज़ हो सकती है जो बच्चे ने एक्सपीरियंस की है, ऑब्ज़र्व की है और उसका इफ़ेक्ट जो है वो बच्चे के ऊपर हुआ है। या टाइमली सेपरेशन हो सकती है पेरेंट्स से, यानी अगर पेरेंट्स किसी जिस तरह आप कह सकते हैं ऑफिस ट्रिप पे गए हैं, बच्चा पीछे अपने मटर्नल या मटर्नल ग्रैंड पेरेंट्स के पास है या पटर्नल ग्रैंड पेरेंट्स के पास है, तो इस किस्म की भी जो चीज़ है वो बच्चे को इफ़ेक्ट कर सकती है, जिसकी वजह से वो सेलेक्टिव म्यूटिज़म को आ, का बिहेवियर जो है वो एक्सप्रेस कर सकता है। Then we will talk about the family functioning. ये कहा जाता है कि जो इन बच्चों की फैमिली फंक्शनिंग है वो इफ़ेक्ट होती है। अब फैमिली फंक्शनिंग कैसे इफ़ेक्ट होगी? जो मदर चाइल्ड हैं, ठीक है, ये एक सब सिस्टम होता है। अब सब सिस्टम का मतलब ये है कि मदर चाइल्ड की जो बाउंड्री है वो अनमैच्ड है, यानी मदर और चाइल्ड आपस में एक दूसरे के साथ बहुत स्ट्रांगली अटैच्ड हैं और वो इतने अटैच्ड हैं कि वो एक दूसरे के ऊपर डिपेंडेंट है। यहाँ पे जो फादर का रोल होता है वो पैसिव होता है। तो जो फैमिली फंक्शनिंग है वो एक तरह से आपको नज़र आएगी कि वो डिस्टर्ब है। फिर आपको ये नज़र आएगा कि उनकी जो एक्सटर्नल बाउंड्रीज़ हैं वो बड़ी इनफ्लेक्सिबल है। अब इनफ्लेक्सिबल का क्या मतलब है कि वो पसंद ही नहीं करते किसी और शख्स से बात करना, उनके घर के अंदर लोग बाहर से नहीं आते, वो लोगों से नहीं मिलते, तो और अगर लोगों से मिलते हैं तो एक घर के अंदर रूल है कि we should not talk about our homely matters with them. तो इस किस्म की जो do and don'ts वाली लिस्ट होती है वो इन फैमिलीज़ में बहुत ज़्यादा होती है और अक्सर अगर बच्चा कोई बात कर दे किसी से तो उसको फिर ये फीडबैक दी जाती है कि आपको ये बात नहीं करनी चाहिए थी। तो when we are saying these sort of things, तो इसका क्या मतलब है कि जो उनकी एक्सटर्नल बाउंड्रीज़ हैं वो बहुत रिजिड हैं, इनफ्लेक्सिबल हैं। तो ये इस किस्म का जो उनका फैमिली इन्वायरमेंट है वो आपको आमतौर पर जिस वक्त आप हिस्ट्री टेकिंग करेंगे तो आपको मिलेगा। और इस किस्म का जो फैमिली पैटर्न है वो हम कहते हैं कि एक कॉज हो सकती है जिसकी वजह से बच्चा सेलेक्टिव म्यूटिज़म जो है उसको रिफ्लेक्ट करता है अपने बिहेवियर्स में। Thank you.